MISS UNIVERSE Harnaaz Sandhu का जीवन परिचय। हरनाज कौर संधू पंजाब की रहने वाली एक ऐसी महिला हैं जिन्होंने MISS UNIVERSE 2021 का खिताब जीतकर भारत का नाम गर्व से ऊंचा किया है। 21 साल बाद फिर से भारत को MISS UNIVERSE के खिताब से सम्मानित किया गया। हरनाज कौर संधू के MISS UNIVERSE का खिताब जीतने के बाद पूरा देश झूम उठा और लोगों ने हरनाज को खूब ढेरों आशीर्वाद भी दिए। हरनाज कौर संधू के पहले MISS UNIVERSE का खिताब भारत की सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री लारा दत्ता ने वर्ष 2000 में जीता था। इनके इस जीत पर भी भारत के लोगों ने जश्न मनाया था और कई कंपनियों के द्वारा इन्हें बहुत सारी फिल्मों के लिए प्रमोट करने का ऑफर भी आया था। ऐसे ही आशंका हरनाज के साथ भी जताई जा रही है कि शायद हो सके तो हरनाज कौर संधू को भी फिल्मों में काम करने का मौका मिल पाएगा। हरनाज कौर संधू वर्तमान समय में मात्र 21 वर्ष की हैं। ऐसा कहा जा रहा है कि हरनाज कौर संधू ने अपने जन्म से ही MISS UNIVERSE बनने का तय कर लिया था। हरनाज कौर संधू पंजाब की रहने वाली एक बहुत ही गॉर्जियस लेडी हैं। हरनाज कौर संधू एक मॉडल होने के साथ साथ एक विद्यार्थी भी हैं, क्योंकि वर्तमान समय में यह एमए की पढ़ाई कर रही हैं। इतना ही नहीं, हरनाज कौर संधू ने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक्टर्स के रूप में काम भी किया है। इतना ही नहीं, हरनाज कौर संधू ने पंजाबी फिल्म इंडस्ट्री के लिए एक्टर्स के रूप में काम भी किया है। कई पंजाबी फिल्मों में बतौर एक्टर भी इस अभिनेत्री ने काम किया है और इनकी कई फिल्में सुपरहिट भी रही हैं। हरनाज कौर संधू का जन्म वर्ष 2000 में 3 मार्च को हुआ था। हरनाज कौर भारत पंजाब के चंडीगढ़ से बिलोंग करती हैं। वर्तमान समय में हरनाज कौर संधू की उम्र मात्र 21 वर्ष है। हरनाज कौर संधू ने मात्र 21 वर्ष की उम्र में ही MISS UNIVERSE 2021 का खिताब अपने नाम कर लिया। MISS UNIVERSE इससे पहले मिस चंडीगढ़ भी रह चुकी हैं। इन्होंने चंडीगढ़ में हुए मिस चंडीगढ़ के प्रोग्राम में हिस्सा लिया था और अपनी खूबसूरती और हाजिर जवाबी के कारण मिस चंडीगढ़ भी बनी थी। हरनाज कौर संधू भारत की तरफ से तीसरी MISS UNIVERSE बनी। हरनाज कौर संधू ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा चंडीगढ़ में स्थित शिवालिक पब्लिक स्कूल से पूरी की है। हरनाज कौर संधू ने अपनी प्रारंभिक शिक्षा पूरी करने के बाद आगे की पढ़ाई करने के लिए चंडीगढ़ के ही गवर्नमेंट कॉलेज फॉर गर्ल्स में एडमिशन ली और वर्तमान समय में पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा मास्टर ऑफ आर्ट अर्थात एमए की डिग्री प्राप्त की है। हरनाज कौर संधू के प्रारंभिक जीवन को लेकर बहुत सी बातें कही जाती हैं। कई लोगों का ऐसा कहना है कि हरनाज कौर संधू शुरुआती समय में मध्यम वर्गीय परिवार से संबंध रखती थी और कई लोगों का ऐसा कहना है कि हरनाज कौर संधू काफी अच्छे खानदान से आती हैं। हरनाज कौर संधू की शारीरिक बनावट बहुत ही ज्यादा सुंदर है।
जैसा कि आप सभी लोगों को इनका फोटो देखकर समझ आ रहा होगा, harnaaz कौर संधू अपनी खूबसूरती के कारण भारत के बड़े-बड़े एक्टर्स को भी मात देती रही हैं। harnaaz कौर संधू अपनी खूबसूरती के कारण भारत के बड़े-बड़े एक्टर्स को भी मात देती रही हैं। harnaaz कौर संधू जब से मिस यूनिवर्स का खिताब जीते हैं तब से उनकी फैन फॉलोइंग बहुत ही ज़्यादा बढ़ गई है और उनके फैंस उन्हें बॉलीवुड में एक्ट्रेस के तौर पर देखना चाहते हैं। harnaaz कौर संधू ने अपनी पढ़ाई पूरी करने से पहले अर्थात अपनी पढ़ाई के साथ साथ मॉडलिंग की दुनिया में भी अपनी किस्मत को आजमाना चाहती थी और जिसके लिए उन्होंने मॉडलिंग में अपना करियर बनाना शुरू किया। harnaaz कौर संधू ने अपने मॉडलिंग करियर को आगे बढ़ाते हुए शुरुआती समय में ही कई प्रतियोगिताओं का सामना किया और इन्होंने ज्यादातर प्रतियोगिताओं को जीता भी। इन्हीं सब प्रतियोगिताओं में हिस्सा लेने के साथ साथ harnaaz कौर संधू ने मिस चंडीगढ़ के खिताब को अपने नाम कर लिया था। harnaaz कौर संधू ने मिस यूनिवर्स बनने की सोची। मिस यूनिवर्स बनने के लिए harnaaz कौर संधू ने वर्ष 2017 में सरकारी कॉलेज में प्रवेश लिया और कॉलेज के फ्रेशर पार्टी के दौरान harnaaz कौर संधू ने भाग लिया और यहां पर ये सेकेंड रनर अप रही। इसके बाद harnaaz कौर संधू ने लगातार कई प्रतियोगिताओं में भाग लेना शुरू किया और प्रतियोगिताओं में भाग लेने के साथ साथ उन्होंने इसके बाद harnaaz कौर संधू ने लगातार कई प्रतियोगिताओं में भाग लेना शुरू किया और प्रतियोगिताओं में भाग लेने के साथ साथ वह उन्हें जीतती भी रही हैं। इन सभी के बाद वर्ष 2021 में harnaaz कौर संधू ने मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता में हिस्सा लिया। वर्ष 2021 में आयोजित की गई यह प्रतियोगिता सत्तरवां मिस यूनिवर्स का पेजेंट था। इस प्रतियोगिता में भारत की तरफ से तीन लोगों ने harnaaz कौर संधू, उर्वशी रौतेला और दिया मिर्जा अपना नाम दर्ज करवाया था, जहां पर उर्वशी रौतेला ने इस कॉन्टेस्ट को जज भी किया था। इजराइल में आयोजित किए गए इस मिस यूनिवर्स में harnaaz कौर संधू ने बाजी मारी और इस प्रतियोगिता में जीत हासिल करके इस बार का मिस यूनिवर्स टाइटल अपने नाम करा लिया। जब इजराइल में आयोजित किए गए यूनिवर्स की प्रतियोगिता में miss universe Harnaaz कौर संधू से पूछा गया कि आप युवतियों को क्या सलाह देना चाहोगे कि वह लोग आज इस दबाव का सामना कर रही हैं। इस प्रश्न को सुनने के बाद harnaaz कौर संधू ने कहा कि आज के समय में युवती जिस समय बड़े दबाव का सामना कर रही है वह है खुद के ऊपर आत्मविश्वास। जो भी युवतियां खुद पर विश्वास करती है वही आगे बढ़ती है। ऐसा कहते हुए harnaaz कौर संधू ने खुद का उदाहरण दिया और कहा कि मैं खुद पर विश्वास करती हूँ, इसलिए आज मैं यहाँ पर खड़ी हूँ। harnaaz कौर संधू ने मात्र 21 वर्ष की उम्र में मिस यूनिवर्स का खिताब जीत लिया और उन्होंने अपनी तकदीर को भी बदल दिया। Miss universe Harnaaz Kaur Sandhu के खिताब जीतने।